हेलो दोस्तों, Mkn Academy के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपके लिए UPPCL की एक न्यू अपडेट लेकर के आया हूं और दोस्तों ये जो अपडेट है वो नई वैकेंसी की है, यानी कि दोस्तों जो UPPCL है उसने यहाँ पर जो है एक बम्पर वैकेंसी जारी कर दी है। और दोस्तों मैं आपको इसी वीडियो में बताने वाला हूँ कि कितनी पोस्टें यहाँ पर जारी की गई है और दोस्तों कौन कौन अभ्यर्थी यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों इसका जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो भी आपको मैं यहाँ पर बताऊंगा और दोस्तों आपका जो एग्जाम फीस है वो क्या रहेगा, साथ ही दोस्तों आपका जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो क्या रहने वाला है, वो सारी डिटेल से जानने के लिए आपको ये जो वीडियो है वो शुरू से अंत तक देखना है और पूरा देखना है। और अगर दोस्तों चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं वीडियो की। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो UPPCL है उसकी जो ऑफिशियल साइट है वो मैंने यहाँ पर ओपन कर ली है। अब दोस्तों मैं एक बार आपको यहाँ पर जो है इसे नीचे स्क्रॉल करके दिखा देता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो नई अपडेट है वो आज ही की है, यानी कि दोस्तों पाँच जनवरी की। तो दोस्तों पहली वाली अपडेट है यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट नंबर। तो दोस्तों यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट नंबर दिया हुआ है, जिसमें दोस्तों देख सकते हैं कि assistant engineer trainee electrical electronics and telecommunication and computer. तो दोस्तों इन पदों पर यानी कि जो असिस्टेंट इंजीनियर का जो पद है TRAINEE का, उसमें यहाँ पर जो है काफ़ी सारे पदों पर नई वैकेंसी जारी की गई है, जिसमें दोस्तों इलेक्ट्रिकल के, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन के और जो कंप्यूटर के अभ्यर्थी है वो यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों आप यहाँ पर दूसरी जो अपडेट है वो देख सकते हैं, यानी कि दोस्तों यहाँ पर जो ये जो वैकेंसी है कैंसिलेशन का एक जो है नोटिस पहले ही जारी हुआ था, लेकिन दोस्तों उसके बाद में जस्ट बाद में यानी कि आज ही नया जो नोटिस है वो जारी कर दिया है। और दोस्तों इन पदों पर नई वैकेंसी जो है UPPCL ने जारी कर दी है। तो दोस्तों अब जो है मैं आपको इस नोटिस को यहाँ से एक बार डाउनलोड करके दिखा देता हूँ। तो फाइनली दोस्तों इसका UPPCL का जो ऑफिशियल नोटिस है वो डाउनलोड हो चुका है। और दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो असिस्टेंट इंजीनियर TRAINEE के पदों पर जो नई वैकेंसी जारी हुई है उसके यहाँ पर जो कैटेगरी वाइज जो वैकेंसीज है वो हमारे सामने आ चुकी है। दोस्तों मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि किस पद के लिए कितनी वैकेंसी जारी की गई है, जिसमें दोस्तों देख सकते हैं कि जो असिस्टेंट इंजीनियर TRAINEE यानी कि जो इलेक्ट्रिकल पावर है, तो दोस्तों इनके लिए जनरल की चौबीस पोस्ट है, ईडब्ल्यूएस की सात है, वहीं दोस्तों ओबीसी नॉन क्रीमिलेयर की चौदह है, एससी की तीस है और एससी की जीरो पोस्ट है। वहीं दोस्तों यहाँ पर जो असिस्टेंट इंजीनियर TRAINEE में जो इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन के जो अभ्यर्थी हैं उनके लिए जनरल की आठ पोस्टें हैं, ईडब्ल्यूएस की एक पोस्ट है, ओबीसी नॉन क्रीमिलेयर की दो पोस्ट हैं, एससी की तीन पोस्ट हैं और एसटी की यहाँ पर जीरो पोस्ट है। वहीं दोस्तों असिस्टेंट इंजीनियर TRAINEE में जो computer science and information technology है उसकी जनरल की बारह पोस्टें हैं, ईडब्ल्यूएस की दो पोस्टें हैं, ओबीसी नॉन क्रीमिलेयर की छह पोस्टें हैं, एससी की चार पोस्टें हैं और एसटी की जीरो पोस्ट है। तो दोस्तों इस प्रकार से जो UPPCL है उसने जो असिस्टेंट इंजीनियर TRAINEE के जो पदों पर है जो नई वैकेंसी है वो जारी कर दी है। अब दोस्तों मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि इसका जो पे स्केल है वो क्या रहने वाला है। तो दोस्तों इसका जो पे स्केल है वो यहाँ पर बताया गया है कि एज पर सेवन्थ पे कमीशन, यानी कि दोस्तों यहाँ पर जो लेवल टेन के अनुसार इसका जो पेमेंट है वो दिया जाएगा। और दोस्तों इसका जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि सभी के पास में यहाँ पर जो डिग्री है वो होनी चाहिए। यानी कि दोस्तों यहाँ पर डिप्लोमा के अभ्यर्थी फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते, केवल और केवल डिग्री के, यानी कि दोस्तों जो बीटेक के अभ्यर्थी है वो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों आपके पास में इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में डिग्री होनी चाहिए, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन में जो है डिग्री होनी चाहिए, साथ ही दोस्तों कंप्यूटर साइंस और इंजीनियरिंग में आपके पास में यहाँ पर जो डिग्री होनी चाहिए, तो ही दोस्तों आप यहाँ पर जो है फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और अगर दोस्तों आपके पास में डिप्लोमा है तो आप यहाँ पर जो है फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते। अब दोस्तों इसका जो एज रिलैक्सेशन है, तो दोस्तों आपकी जो मिनिमम एज है वो 21 साल की होनी चाहिए और दोस्तों मैक्सिमम 40 साल। वहीं दोस्तों ये जो एज है वो एक एक यानी कि दोस्तों एक जनवरी 2022 तक ही यहाँ पर जो है काउंट की जाएगी। इसके अलावा दोस्तों जैसे ओबीसी के अभ्यर्थियों को जो है यहाँ पर पाँच साल की एज में छूट दी जा रही है। और दोस्तों जैसे कि जो dependent of freedom fighter of Uttar Pradesh के जो भी अभ्यर्थी हैं उनको पाँच साल की यहाँ पर छूट दी जा रही है। जैसे फिजिकली हैंडीकैप है यानी कि जो पीडब्ल्यूबीडी के कैंडिडेट है उनको यहाँ पर पंद्रह साल की छूट दी जाएगी। और दोस्तों ये जो छूट है केवल और केवल जो यूपी के अभ्यर्थी हैं उन्हीं को दी जाएगी। यानी कि दोस्तों अगर कोई ऐसा अभ्यर्थी जो बाहरी यानी कि दूसरे राज्य का है यूपी के अलावा, तो दोस्तों उन्हें जो है केवल और केवल यहाँ पर जनरल में ही फॉर्म अप्लाई करना पड़ेगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो UPPCL है उसने यहाँ पर जो है काफ़ी सारे जो पोस्ट है उन पर जो नया रिक्वायरमेंट है वो जारी कर दिया है। अब दोस्तों एक महत्वपूर्ण चीज़ मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि एग्जामिनेशन सेंटर कहाँ पर रहने वाला है और आपका जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो क्या होगा। तो दोस्तों सबसे पहले आपका यहाँ पर जो है सीबीटी का यानी कि दोस्तों कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट का एग्जाम होगा और उसके बाद में दोस्तों आपका जो पर्सनल इंटरव्यू है वो होगा और उसी के आधार पर आपका यहाँ पर सिलेक्शन होगा। दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपका जो एग्जाम सेंटर है वो यानी कि काफ़ी जगहों पर, जैसे इलाहाबाद है, अलीगढ़ है, वाराणसी है, आगरा है, कानपुर है, बरेली है, लखनऊ है, गाजियाबाद है, मेरठ है, झांसी है। तो दोस्तों इस तरह के जितने भी यूपी के जो शहर हैं वहीं पर आपका जो एग्जाम सेंटर है वो रहने वाला है। साथ ही दोस्तों आप इसका जो एग्जाम सिलेबस है वो देख सकते हैं कि यहाँ पर दोस्तों आपके पेपर में लगभग पिचहत्तर प्रतिशत यानी कि दोस्तों पिचहत्तर प्रतिशत आपका जो टेक्निकल का जो पार्ट है जो आपकी डिग्री का वो आएगा और वहीं दोस्तों दस प्रतिशत का जो है आपका जनरल नॉलेज और अवेयरनेस का आएगा और दस प्रतिशत आपके दोस्तों यहाँ पर रीजनिंग और जो एप्टीट्यूड के क्वेश्चन है वो आने वाले हैं। साथ ही दोस्तों पाँच प्रतिशत जो है यहाँ पर हिंदी का जो क्वेश्चन है वो आएगा और दोस्तों यहाँ पर जो माइनस मार्किंग है वो एक बटा चार यानी कि दोस्तों जीरो पॉइंट पच्चीस रखी गई है। तो दोस्तों इस तरह से आपका यहाँ पर जो है एग्जाम होगा और उसी के आधार पर दोस्तों आपका इसमें जो है आगे इंटरव्यू के लिए सिलेक्शन होगा। लेकिन दोस्तों एक चीज़ आप ध्यान रखना कि अगर आप सीबीटी में तीस प्रतिशत नंबर लाते हो तो ही आपको इंटरव्यू के लिए जो है आगे शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो है जितनी पोस्टें हैं कैटेगरी वाइज, यानी कि दोस्तों जैसे जनरल में मान लो दस पोस्टें हैं तो उसकी दो गुना, यानी कि दोस्तों जनरल में केवल बीस अभ्यर्थियों को यहाँ पर जो है शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। यानी कि दोस्तों जितनी पोस्टें हैं उनके दो गुना अभ्यर्थी को जो है यहाँ पर इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। और दोस्तों इसका जो सिलेबस है वो आप देख सकते हैं कि जो गेट 2021 का जो सिलेबस था वही सिलेबस यहाँ पर रहने वाला है। और दोस्तों इसके अलावा आपका जो एग्जाम फीस है वो आप देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर एससी जो डोमिसाइल यूपी के जो अभ्यर्थी हैं उनके लिए दोस्तों आठ सौ छब्बीस रुपये यहाँ पर लगेंगे। साथ ही दोस्तों जनरल कैटेगरी के जो अभ्यर्थी हैं उनके लिए ग्यारह सौ अस्सी रुपये लगेंगे।
पीएच कैटेगरी के अभ्यर्थियों के लिए यहाँ पर बारह रुपये लगेंगे। और जो दोस्तों यहाँ पर जैसे candidates of states union territory other than Uttar Pradesh के हैं, उनके लिए यहाँ पर दोस्तों ग्यारह सौ अस्सी रुपये लगने वाले हैं। और दोस्तों ये जो एप्लीकेशन फीस है वो आप अपने एटीएम कार्ड से कर सकते हैं, चाहे आपका डेबिट कार्ड है चाहे क्रेडिट कार्ड है। इसके अलावा दोस्तों आप एसबीआई का जो बैंक चालान है उससे भी कर सकते हैं और दोस्तों नेट बैंकिंग से भी कर सकते हैं। अब दोस्तों आपको फॉर्म किस तरह से भरना है, तो दोस्तों फॉर्म भरने के लिए इसकी जो ऑफिशियल साइट है वहाँ जाकर के आपको इसका जो फॉर्म है वो भरना है। साथ ही दोस्तों जब आप यहाँ पर फॉर्म अप्लाई करेंगे तो दोस्तों फॉर्म अप्लाई करते समय जब आप इन डॉक्यूमेंट्स को यहाँ पर जो स्कैन करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो इकतीस तीन दो हज़ार इक्कीस के बाद का बना हुआ यहाँ पर होना चाहिए। और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका जो मूल निवास प्रमाण पत्र है वो इकतीस तीन दो हज़ार अट्ठारह के बाद का बना हुआ होना चाहिए, यानी कि दोस्तों डिजिटल प्रमाण पत्र आपका यहाँ पर होना चाहिए। और दोस्तों आप इसका जो फॉर्म है वो 11 जनवरी से 31 जनवरी 2022 तक भर सकते हैं। इसका जो पेमेंट है ऑनलाइन वो भी आप 11 जनवरी से 31 जनवरी तक कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप एसबीआई के चालान से इसका जो पेमेंट है वो करना चाहते हैं तो 11 जनवरी से लेकर के आप 2 फरवरी 2022 तक कर सकते हैं। और दोस्तों इसका जो सीबीटी का एग्जाम है वो यहाँ पर टेंटेटिव बताया गया है, यानी कि लास्ट वीक फर, फरवरी 2022, यानी कि दोस्तों फरवरी 2022 के आखिरी सप्ताह में इसका जो एग्जाम है वो हो सकता है। और साथ ही दोस्तों अगर आपको यहाँ पर कुछ जानकारी चाहिए या हेल्प डेस्क है वो यहाँ पर जो है दिया हुआ है, आप जो UPPCL है उसकी जो ऑफिशियल ईमेल आईडी है वहाँ जाकर के मेल करके कोई भी जो जानकारी है वो ले सकते हैं। और दोस्तों देख सकते हैं कि ये जो नोटिस है आज यानी कि दोस्तों पाँच जनवरी को यहाँ पर जारी किया गया है। साथ ही दोस्तों एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि ये जो एग्जाम है वो अलग अलग शिफ्टों में लिया जाएगा। अगर ज़्यादा कैंडिडेट होते हैं तो दोस्तों उस समय यहाँ पर जो है नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर जो नॉर्मलाइजेशन का जो फॉर्मूला है वो पहले से ही UPPCL ने यहाँ पर क्लियर कर दिया है कि अलग अलग शिफ्टों में एग्जाम होने के बाद में किस तरह से आपका जो नॉर्मलाइजेशन है वो होगा, उसी के अनुसार ये जो है आपका जो रिजल्ट है वो जारी किया जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद है ये जो वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, शेयर करना है। साथ ही दोस्तों अगर चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।